Hi guys, welcome you all to the channel. बहुत बार लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि सर मेरा एक मैटर ऑलरेडी केस चल रहा था कोर्ट में और मैं दूसरी शादी कर ली है, तो इसके क्या रिपरकशंस हो सकते हैं, क्या ये वैलिड होगा शादी, नहीं होगा, या फिर इसके चांसेस क्या है कि ये मैरिज सर्वाइव कर जाए या फिर कोर्ट में मैं केस जीत सकता हूँ। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो यही क्वेश्चन को आज हम लोग डील करेंगे इस वीडियो में कि अगर आपकी कोर्ट में कोई ऑलरेडी केस चल रहा है, मैरिज से रिलेटेड कोई मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट चल रहा है और आपने दूसरी शादी कर ली है, तो वो कितना कोर्ट में वैलिड होगा या फिर उसमें क्या प्रोविजंस है, ये सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I would like to request, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel, video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो देखिए, जनरली होता क्या है कि कोर्ट्स में जब आपका कोई Divorce का केस पेंडिंग होता है या फिर कोई मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट चलते रहता है तो जनरली बहुत टाइम लग जाता है। तो लोग क्या करते हैं कि दूसरी शादी कर लेते हैं। तो ऐसे ही मैटर में रिसेंटली केरला हाई कोर्ट ने एक जजमेंट देते हुए ये बोला कि ऐसे लोग जो दूसरी शादी कर लेते हैं वो बाइगमी में आएंगे। Section 494 and 495 of Indian Penal Code के अंदर में that is punishable, तो वो पनिशमेंट भी उनको मिल सकता है। That punishment can go up to seven years, सात साल तक का जेल टर्म का प्रोविज़न और फाइन का भी प्रोविज़न है। तो इसमें क्या अपील में भी जा सकते हैं? लोगों का क्वेश्चन ये होता है कि सर अगर trial court में मैटर चल रहा है, अगर उधर से डिसमिस हो गया तो हम क्या अपील में जा सकते हैं? तो देखिए, हाई कोर्ट में जब आप अपील में जाएंगे तो उधर से भी मैटर डिसमिस हो जाएगा। ऐसे ही एक मैटर था Uday Bhan versus state of Maharashtra, जिसमें कि जो हस्बैंड था उसने दूसरी शादी कर ली, फर्स्ट मैरिज के बाद उसने दूसरी शादी कर ली, वो कोर्ट में ऑलरेडी मैटर पेंडिंग था, उनका मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट चल रहा था। तो हाई कोर्ट में देन मैटर गया, हाई कोर्ट ने उसे रिजेक्ट कर दिया और हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया उस मैटर में एफआईआर करने के लिए, क्योंकि ये बाइगमी होता है और बाइगमी में सात साल का जेल टर्म का प्रोविज़न है। तो I hope कि ऐसा मिस्टेक आप नहीं करें। अगर कोई मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट चल रहा है तो आप कभी भी ऐसे स्टेप्स नहीं लें। देखिए, जो कई बार क्वेश्चन ये होते हैं कि सर जो मैंने दूसरी शादी की है अगर वो वैलिड नहीं है, देखिए वो तो पहले इलीगल है, वो शादी जो वाइफ आएगी उसके भी वो राइट्स नहीं होंगे, लेकिन उस शादी से जो बच्चे होंगे, जो चिल्ड्रन होंगे वो लेजिटिमेट होंगे, उनका राइट होगा आपकी प्रॉपर्टी पे आपका, और उनका आपका ड्यूटी होगा उनके प्रति कि उनको पढ़ाई कराना, उनको अच्छा एजुकेशन देना, उनको अच्छा अपब्रिंगिंग देना। बट जो मैरिज होगा, second marriage होगा, वो लीगल मैरिज में नहीं आएगा। तो देखिए, अब प्रॉब्लम ये है हमारे सोसाइटी में कि जो केस है वो बहुत साल तक पेंडिंग रहता है, सात साल, दस साल, पंद्रह साल तक पेंडिंग रहता है। तो लोग सोचते हैं कि अभी ऐसे में क्या करें, तो चाहे हस्बैंड हो या वाइफ हो, शादी कर लेते हैं, दूसरी शादी कर लेते हैं और सोचते हैं चलो मैटर चल रहा है इसको चलने देते हैं। तो देखिए, ये तो बाइगमी आएगा, आपको जेल भी जाना पड़ सकता है, चाहे वो हस्बैंड हो या वाइफ हो।
कोई भी अगर दूसरी शादी करता है विदाउट Divorce तो उसे जेल जाना पड़ेगा। बट आप एक काम कर सकते हैं ऐसे में कि आप लिव इन में रह सकते हैं। देखिए लिव इन 2018 के बाद से ये लिव इन में रहना कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप मैरिड है तो, बिकॉज 2018 के बाद से जो जजमेंट था उसके बाद से लिव इन, अगर आप कोई मैट्रिमोनियल प्रॉब्लम फेस करें तो आप लिव इन में रह सकते हैं, उससे आपके केस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। बिकॉज अडल्ट्री अब कोई क्राइम नहीं है। पहले 2018 के पहले अडल्ट्री क्राइम था, बट जज 2018 के जजमेंट के बाद अडल्ट्री कोई क्राइम नहीं है। तो आपको ये देखना हो कि अगर आपकी फर्स्ट मैरिज हुई है, कोर्ट में केसेस पेंडिंग है, तो आप कोई दूसरी शादी नहीं करें अनलेस एंड अनटिल आपको Divorce का डिक्री मिल जाता है। या फिर अगर आप कोई ऑप्शन चूज़ करना चाहते हैं तो you can go for live in relationship, आप लिव इन में रह सकते हैं किसी के साथ। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि जब कभी भी आपका कोई मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट चल रहा है तो आप दूसरी शादी नहीं कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.